सो वेलकम बैक टू साबरी गोट फॉम आज का टोप एक है बगरी के हमारे पेट में कीड़ हो गया थे बगरी के बच्चे के हमने डिबॉर्मिंग टाइम पे कर तो दी ती लेकिन नहीं हुई सक्सेस्फूल फेल भी हो जाती है किसी गलती की वज़े से नॉर्मल नहीं तो हमा इसका पेट खाली नहीं होगा इस चक्कर में डिबॉर्मिंग नहीं हो Zeural Performance की दवाई खिलाते ही इसमें कुछ खालिया होगा तो कुछ कारान रहते हैं जी AWS और हमें जादतर मेधध जो है अलग फलग कर सामाना ने चाहिए नील जान से फेंट-बेंडा-जोल, एलबेंडा-जोल, इन सब इस आल्टो से आप अप अलग तरीके से करवाते रहे हैं एंड में आके आप देसी भी तरीका इस्तमाल कर सकते हैं तो उससे भी बहतर रहेगा डिवोर्मिंग करना तो आज का केस यह है के बक्री की डिवोर्मिंग कर दी ती इसने 5-6 दिन से खाना पिना बंद अचानक से कर दिया तो खड़ी रहना बुखार सा चाड़ा रहना तो एसी कंडिशन में हम नहीं समझ भाए क्या था अचानक से इसने मेंगनी के अंदर बहु एक केड़ा इतना लंबा भी लिकला तो समझ में आगे मैंटर को कुछ भी जादा दिमाग पर जोर देने के नहीं कि नहीं कि पक्री को डिवोर्मिंग की ज़रूरत है इस चक्कर में हमने वीडियो शूट करना शूरू गर दिया तो चलिए वीडिया को आगे थोड़ी से औ और बाते बता दूं कि अगर आपके बकरी के यहां पर सूजन आ रही है तो इसका मतलब उसके लीवर में कीड़े पहुंच चुके हैं कुछी दिनों के अंदर उसके मृत्वी हो जाएगी इसको करने के लिए आपको एलवो मार साल्ट का लिक्विड पिलाना होगा जो ब्र करेगा और उसके इलावा कुछ भी ऑप्शन नहीं है वो करने के बाद डबल डोस देना होगा जैसे कि मानलीजा आज आपने दे दिया और कल फिर आपको दुबारा देना होगा तब जाके इसकी सूजन हैंड तो हैंड यहां से गायब हो जाएगी गायब होने के बाद में जाएगी तो यहां पर सूजन रेगी खाना पीना बंद हो जाएगा इंजेक्शन किसी काम के नहीं कोई इंजेक्शन नहीं सूजन खतम कर सकता उसका दर्द सूजन बुखार कुछ भी नाल जैसिक देदो नहीं रुकेगा तो हम डिवार्मिंग के लिए ने कर आए हैं अप अच्य नहीं काणा पराणा साल्ट है बहुत अच्छा वार्मिंग के लिए होता है तो टीन किलो वजन अगर जिस पखरी सो जारी कोई अगर भकरी 15 kg है तो उसे पांच अमेल, सही कह रहा हूँ ना, हाँ यार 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 यसे वड़ा गुणा भागवत लागना पड़ेगा, एक अमेल पर तीन केसी बोड़ी है, ठीके ना, तीन पंजा पंदरा, ठीके ना, तो पांच अमेल, मेरे हिसाथ से इस भकरी का वजन मुश्किल सा मुश्किल 12 की लोगों को शायद, ठीके ना, तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, बैक करके भी, तो मैं इसको पिलाओंगा, करीबन, करीबन, तीन तेन नो, तीन चो बारा, पांच अमेल, करीबन, करीबन इसे पिला दूँगा, तीबोर्मिं हो जाएगी और इस बकरी को मैंने कल अलबोमार पिलाई ती, आज मैं इसको नील जान पिला रहा हूँ, ठीके, क्यूंकि अलबोमार पेटाव साथ खतम होगी, वन्नमें वही पिलाते है, इसको चलिए देखते हैं बकरी की कंडिशन क्या है, तो यह है बकरी की कंडिशन, बकरी यह एक्टिविटी नहीं है, इसके अंदर जो नॉर्मल एक बकरी में होती है, ठीक है, तो बहुत जादा ऐसी सी, एस उस्तुसी, तो हम इसको नीगोर में कराएंगे, वजन इसका जादा है, नहीं छोटा ही वच्चा है, कर इवन तीन महीने, चार महीने का, यह जो भी जैस एमेल, ठीक है, तो एमेल एक्स्ट्रा हो जाए, कम ना हो, तो मैं इसको एपला दूँगा, सभी की डिवोर्मिंग इसे साथ सब मुझे दुबारा करनी है, ठीक है, यह प्रेगनेंट हैं, दो बकरीया, आई थिंक, कन्फरमेशन हो चुकी, लेकिन फिर भी रिपीर्ट हो ज करता नहीं है, तो मैं इसी से करूँगा, नील जान सीरफ से, सबसे जबरदस, लिक्विड, पेगनेंट सी सेफ, चलिए, बगरी की तरफ चलते हो, उसको मैं पला दूँ, वीडियो पसंद आए, इंफरमेशन पसंद आए तो, लाइक, कमेंट, शेर और सस्क्राइब करें, क थैंक यू